जी, जिस दिन राजू पाल हत्याकांड हुआ है, मैं और मेरी पत्नी रुखसाना बेगम, मैं करबला में रहता था, उनको लेकर के उनके बहन के घर जा रहा था। जैसे ही मैं चौफटका के पास पहुँचा, मेरे गाड़ी में पेट्रोल कम था, मैं रुक गया वहाँ पेट्रोल पंप पर पेट्रोल लेने के लिए। और पेट्रोल लेने के लिए जैसे ही रुका, तब तक पीछे से राजू पाल विधायक की गाड़ी और एक गाड़ी उनके पीछे और थी, काले रंग की, जिसको बुद्धि पटेल चला रहा था। उन्होंने हमसे और हमारी पत्नी से कहा कि भाई भाभी आज मेरे घर चलिए, आपसे कुछ बहुत ज़रूरी बातें बतानी है और करनी है। मैंने उनसे बताया भी कि मैं कहाँ जा रहा हूँ और अभी लौट के आऊँगा। तो उन्होंने कहा नहीं, आप अगर न चल पा रहे हो तो आप रुक के पेट्रोल लें, मैं भाभी को मेरी गाड़ी में बिठा दीजिए, मैं इनको लेके धीरे धीरे चल रहा हूँ, आप लोग आप जो है पीछे से आइए। उसके बहुत कई बार कहने से मैंने अपनी पत्नी को उनकी गाड़ी में कहा कि ठीक है बैठ जाइए। तो आगे जो गनर बैठा था, राजू पाल जी खुद जो है गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, ड्राइवर के बगल में जो गनर बैठा था उसको हटा करके कहा बीच, बीच वाली सीट पे बैठ जाइए, और रुखसाना जी को यानी मेरी पत्नी को आगे बैठा लिया और कहा भाई हम भाभी को लेके चले, आप घर सीधे आइए। और जैसे ही वो लेके चले हैं, वहाँ से लगभग 300 मीटर घटनास्थल होगी या 400 मीटर हो नियर अबाउट। तो जैसे ही वो उधर की तरफ बढ़े घर की तरफ, तो कुछ ही देर में लगभग वो 4-5 मिनट लगा होगा मुझे तेल लेने में, मैं तेल लेकर के मैं भी चल दिया। और जब वहाँ पहुँचता हूँ तो वहाँ बड़ा अफरा तफरी का माहौल मचा हुआ था और लोग भाग रहे थे, किसी से कुछ पूछ रहे हैं, कोई बताने को कुछ नहीं तैयार है। एक गाड़ी डिवाइडर से काले रंग की जो थी वो लड़ करके खड़ी थी। मैंने देख उसको देख के मैं समझ गया कि कोई अनहोनी हो गई है, जो अभी फट-फट की आवाज़ आ रही है, कोई कुछ तो हुआ है। क्योंकि राजू पाल वाली गाड़ी जिसमें जिसको चला रहे थे उसको नहीं दिखाई पड़ी। कुछ दूर में दौड़ता ही आगे चला गया गाड़ी खड़ी करके। तो आगे जाके जब अमरदीप के सामने मैं पहुंचता हूं तो बाएं साइड में उसके वहाँ पर एक बल्ली पटरे की दुकान थी उस ज़माने में, उस टाइम में, वहाँ उनसे गाड़ी टच होकर के और वहीं खड़ी थी। और वहाँ मैंने देखा कि संदीप यादव जो है वो ज़मीन पर पड़ा है, उसको गाल पे गोलियां लगी हैं। हाँ, तो संदीप को गाल पे गोलियां लगी हैं और राजूपाल को गर्दन में 2-3 गोलियां ऐसा लग रहा है लगी है। पूरे शरीर से खून बह रहा था, गाड़ी में खून भरा हुआ था। राजूपाल दाहिने तरफ टिके हुए थे और मेरी पत्नी को 2 गोलियां चेस्ट से ऊपर कंधे से लेकर के जो है 2 गोलियां राइफल की लगी थी। ये बाएं साइड में लुढ़की थी। मुझे ऐसा लगा सब मर गए हैं। मैं राजू पाल जी के पास दौड़कर गेट खोल करके मैंने कहा उनसे कि राजू तुम घबराओ ना, परेशान ना हो, मैं फला हूँ, चलो तुमको अस्पताल लेके चलते हैं, कुछ नहीं होगा, बच जाओगे। तो वो बोल नहीं सके और उनके आँख में जो है आंसू निकलने लगे और मैंने उनको उतारा और भी कुछ लोग आ गए, उन उन्हीं के साथ के लोग थे वो। और उसके बाद में उनको एक थ्री व्हीलर में बैठाया गया, लेटाया गया और उसके बाद में ले करके उन उन लोगों ने ये बताया कि भैया हम भाई को जो है जीवन ज्योति हॉस्पिटल लेके चल रहे हैं, आप भाभी को लेके आइए। जब वो लोग चले गए तब तक मैं जो है बैठाया उन दूसरा एक थ्री व्हीलर लिया और थ्री व्हीलर लेने के बाद मैंने इनको भी बैठाया और सीधा जीवन ज्योति हॉस्पिटल गया। वहाँ कोई इलाज नहीं हुआ। फिर मैं इनको जो है मेडिकल हॉस्पिटल ले गया मो, मोतीलाल नेहरू में। तो वहाँ जो है इनका सुचारू रूप से अस्पताल जो है वहाँ इलाज हुआ। और जब मैं घटना स्थल पे पहुँचा था तो मैंने ये देखा था, जो मुलजिमान थे वो जो है तीन गाड़ियाँ थी, उसमें बैठ करके वो पश्चिम की तरफ यानी धूमनगंज थाना जिस साइड में पड़ता है वहीं उस उसी तरफ वो सारे मुलजिमान भागे।
इतना बड़ा हत्याकांड भी हुआ है तो अब क्या स्थिति है आपके साथ?
उस घटना के बाद हम लोगों ने बहुत दंड सहा है। आज 18 साल हो गए हैं, न जाने कितनी बार मुझको टेलीफोन से धमकी दी गई, न जाने बिरादराना कुछ पंचायतें हुई कि आप जो है मुस्लिम हो, क्यों ऐसा करते हो, आप ऐसा करिए कि भाई से मामला ख़त्म कर दीजिए, उनके ख़िलाफ़ कोई बयान न दीजिए। जब सीबीआई को बयान हो गया तो उसके बाद हमारे गांव का एक उन्हीं का बहुत ही खास गुर्गा है जो शार्प शूटर है, जिसका नाम है मुबारक। मुबारक बक्सी मोड़ा गांव थाना करैली का हिस्ट्री सीटर है और उन्हीं के लिए वो काम करता है। एक दिन अभी चार साल पहले मेरी पत्नी और मेरा बड़ा बेटा मोहम्मद साजिद घर के बाहर बैठे थे कि इतने में तीन मोटरसाइकिल से छः लोग आए और हमारी पत्नी सचेत रहती थी और गाड़ी को देख करके गाड़ी को देख करके।